फ्रेंड्स, आज कक्षा नौ की प्रश्नावली बारह दशमलव दो के प्रश्न एक को सॉल्व किया जाएगा। प्रश्न संख्या एक एक पार्क ए बी सी डी के आकार का है जिसमें कोण सी नब्बे अंश, ए बी बराबर नौ मीटर, बी सी बराबर बारह मीटर, सी डी बराबर पाँच मीटर और ए डी बराबर आठ मीटर है। इस पार्क का कितना क्षेत्रफल होगा? तो सवाल में एक पार्क है जो ए बी सी डी के आकार का है, जिसका फिगर मैंने रफली ऐसा बना लिया है, जिसमें कोण सी नब्बे अंश है, ए बी बराबर नौ मीटर, बी सी बराबर बारह मीटर, सी डी बराबर पाँच मीटर और ए डी बराबर आठ मीटर है। तो इस तरह से यदि मैं इसके इस डायगोनल को मिला दूं, इसके विकर्ण को मिलाऊं, तो ये जो हमारा ए बी सी डी चतुर्भुज है वो दो ट्रायंगल में डिवाइड हो जाएगा। एक ट्रायंगल हो जाएगा ए बी डी और दूसरा ट्रायंगल हो जाएगा बी सी डी। तो इस प्रकार हम देखें कि ये जो हमारा ट्रायंगल बी सी डी है ये हमारा समकोण त्रिभुज है। समकोण त्रिभुज में अगर समकोण त्रिभुज का क्षेत्रफल हमको निकालना होता है तो समकोण बनाने वाली भुजा में से एक भुजा आधार ले लिया जाता है और दूसरी भुजा को ऊंचाई ले ली जाती है। तो आइए इस समकोण त्रिभुज का पहले हम क्षेत्रफल निकाल लेते हैं। तो त्रिभुज बी सी डी का क्षेत्रफल, बी सी डी का क्षेत्रफल बराबर एक बटा दो आधार गुणे ऊंचाई। इन दोनों भुजाओं में से हम किसी एक भुजा को आधार और किसी एक भुजा को ऊंचाई ले लेंगे, तो इस हिसाब से हमारा आ जाएगा एक बटा दो आधार बारह मीटर और गुणे ऊंचाई पाँच मीटर। तो बारह को अगर दो से काट दिया जाए छः, छः पाँच तीस, तो ये वाले जो बी सी डी त्रिभुज है उसका क्षेत्रफल आ जाएगा तीस मीटर स्क्वायर। ये एक त्रिभुज का क्षेत्रफल आ गया। अब दूसरे त्रिभुज का क्षेत्रफल निकालने के लिए हमें दो भुजाएं मालूम है इस त्रिभुज की, लेकिन तीसरी भुजा नहीं मालूम है। तो तीसरी भुजा को अगर हम किसी तरह से मालूम कर लें तो हम इस त्रिभुज का भी क्षेत्रफल निकाल सकते हैं। इसके लिए हम क्या करेंगे, ये जो बी सी डी एक समकोण त्रिभुज है इस पर हम लगाएंगे पाइथागोरस थियरम। तो त्रिभुज बी सी डी में पाइथागोरस प्रमेयानुसार। तो पाइथागोरस का प्रमेय यह है कि कर्ण का वर्ग बराबर होता है आधार का वर्ग प्लस लंब का वर्ग। तो यहाँ जो मेरा कर्ण है, कर्ण बोलते हैं नब्बे के सामने की भुजा को, जो 90 डिग्री कोण बन रहा होता है उसके सामने की भुजा होती है कर्ण। तो कर्ण का वर्ग यानी बी डी का वर्ग हो गया, बी डी का वर्ग बराबर बी सी का वर्ग प्लस सी डी का वर्ग। तो बी डी बी सी का वर्ग है हमारा बारह का वर्ग हो जाएगा और ये सी डी पाँच का वर्ग हो जाएगा। तो बारह का वर्ग होता है एक सौ चौवालीस और पाँच का वर्ग होता है पच्चीस, दोनों को जोड़ दिया जाएगा, आ जाएगा एक सौ उनहत्तर। ये वैल्यू जो है वो बी डी स्क्वायर की है। बी डी की वैल्यू हो जाएगी, बी डी बराबर हमारा आ जाएगा रूट में एक सौ उनहत्तर। अब इसका गुणनखंड करेंगे अगर एक सौ उनहत्तर का तो आ जाएगा तेरह गुणे तेरह, जोड़ा बन करके बाहर आ जाएगा। दूसरी वाली भुजा जो आ गई वो आ गई तेरह मीटर। तो ये वाली भुजा हमारी हो गई तेरह मीटर। अब एक त्रिभुज हमारे पास ऐसा है जिसकी तीनों भुजाएं हमें ज्ञात हैं, तो हम इन इसमें लगाएंगे हीरोन्स का फार्मूला। आइए हीरोन्स का फार्मूला हम सब जानते हैं कि हीरोन्स के फार्मूले के लिए हमें इन तीनों भुजाओं की लंबाई मालूम होनी चाहिए और जो ऑलरेडी हमने निकाल ली है। तो ए बराबर हमने ले लिया नौ मीटर, बी बराबर ले लिया हमने आठ मीटर, ये वाली भुजा ले ली आठ मीटर, और सी बराबर हम ले लेते हैं ये जो अभी हमने निकाली है तेरह मीटर। तो इस प्रकार से अब हम हीरोन का फार्मूला इस्तेमाल करने के लिए पहले एस निकालेंगे। तो एस बराबर आ जाएगा, फार्मूला होता है A plus B plus C बटे में दो। तो हमको सबके मान पता है, ए का मान नौ, बी का मान आठ और सी का मान तेरह बटे में दो। अगर इसको जोड़ा जाएगा तो आ जाएगा तीस, तीस बटे में दो बराबर पंद्रह मीटर। ये आ गया एस का मान। अब हम लगाएंगे हीरोन का सूत्र। तो त्रिभुज देखिए त्रिभुज कौन सा है, ए बी डी। तो त्रिभुज ए बी डी का क्षेत्रफल बराबर हो जाएगा रूट में S, S minus A, S minus B, S minus C. आइए वैल्यू रख देते हैं एस ए बी सी की। एस की वैल्यू है पंद्रह, एस माइनस ए यानी पंद्रह माइनस नौ और पंद्रह माइनस आठ और पंद्रह माइनस तेरह। तो ये पहले तो पंद्रह आ जाएगा, पंद्रह में से नौ माइनस करेंगे तो आएगा छः, और पंद्रह में से आठ माइनस करेंगे आ जाएगा सात, और पंद्रह में से तेरह माइनस करेंगे तो आ जाएगा दो। अब इसके छोटे छोटे गुणनखंड कर लेते हैं। पंद्रह का गुणनखंड हो जाएगा तीन गुणे पाँच, छः का गुणनखंड हो जाएगा दो गुणे तीन, और सात का गुणनखंड तो सात ही रह जाएगा, इसमें कुछ आएगा नहीं, दो का गुणनखंड दो। तो देखिए तीन आ गया दो बार, तो तीन को बाहर निकाल लेते हैं और दो आ गया दो बार, तो दो को बाहर निकाल लेते हैं। अब रूट में बच जाएगा ये पाँच और ये सात, तो ये हो जाएगा रूट में पाँच गुणे सात यानी पाँच सते पैंतीस, तो बाहर हो जाएगा छः और अंदर हो जाएगा करड़ी में पैंतीस, रूट पैंतीस। अब हमको पता है कि रूट पैंतीस की जो वैल्यू है पाँच दशमलव नौ एक, तो ये हो जाएगा छः गुणे पाँच दशमलव नौ एक मीटर। अब अगर हम पाँच दशमलव नौ में नौ एक में गुणा कर दें छः से, तो ये आ जाता है हमारा पैंतीस दशमलव चार नौ छः मीटर वर्ग। अब ये जो क्षेत्रफल आया है ये है इस वाले त्रिभुज का क्षेत्रफल, और ये जो क्षेत्रफल आया था तीस मीटर स्क्वायर वो दूसरे वाले त्रिभुज का क्षेत्रफल है। इसलिए चतुर्भुज ए बी सी डी का क्षेत्रफल बराबर हो जाएगा चतुर्भुज ए बी सी डी, यानी पार्क जिसको आप बोल रहे हैं, चतुर्भुज ए बी सी डी का क्षेत्रफल बराबर हो जाएगा त्रिभुज बी सी डी का क्षेत्रफल और प्लस प्लस त्रिभुज ए बी डी का क्षेत्रफल, त्रिभुज ए बी डी का ए बी डी का क्षेत्रफल। अब दोनों क्षेत्रफल हमने ज्ञात कर रखा है। बी सी डी का क्षेत्रफल आया था हमारा ये तीस मीटर वर्ग और ए बी डी का क्षेत्रफल आया था पैंतीस दशमलव चार नौ छः। तो दोनों वैल्यू रख देते हैं, ये हो जाएगा तीस प्लस पैंतीस दशमलव चार नौ छः, दोनों को जोड़ देंगे तो ये आ जाएगा पैंसठ दशमलव चार नौ छः। इसको राउंड ऑफ किया जाएगा तो आ जाएगा पैंसठ दशमलव पाँच मीटर वर्ग। ये रहा आपका आंसर।
वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। Thanks for watching.